हेलो एवरीवन, कैसे हो? मेरा नाम लोकेश कुमार वर्मा, स्वागत करता हूं आपका अपने प्लेटफॉर्म एकेडमी ऑफ इकोनॉमिक्स में। आज मैं आपको हड़प्पा सभ्यता, जो आपका ट्वेल्थ क्लास का फर्स्ट चैप्टर है Indus Valley Civilisation, इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य बताने वाला हूं, जो कि आपको बहुत बेहतरीन तरीके से आगे के चैप्टर में समझने के लिए काम आएंगे। आपको पूरा चैप्टर इन्हीं चीज़ों के ऊपर पढ़ना होगा जो चीज़ें मैं बताने वाला हूं आपको। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हड़प्पा की जो खोज की गई थी दयाराम साहनी और राखाल दास बनर्जी। दयाराम साहनी ने तो हड़प्पा की खोज की थी और राखाल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की थी। और भारत में हड़प्पा का पहला खोजा गया प्रांत भी हड़प्पा ही था। ओके, अगर आगे हम बात करें तो इसमें यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें भी हमें मिली हैं, जैसे कि दुर्ग, बड़े भवन एक तरीके से, उनके साथ साथ यहाँ पर हमें निचले भवन भी मिले हैं, निचले निचले भवन, दुर्ग, इस तरीके की चीज़ें मिली। काफ़ी सारे यहाँ पर हमें और भी चीज़ें मिली हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मिट्टी के बर्तन, मृदभांड जिन्हें हम बोलते हैं, वो चीज़ें मिली। और सबसे फेमस यहाँ पर एक अवतल चक्की मिली है, यहाँ पर अवतल चक्की। और साथ साथ यहाँ पर अनेक प्रकार की मोहरें हमें मिली हैं, उन मोहरों के माध्यम से हमें भी काफ़ी सारी चीज़ों का पता चलता है। और साथ साथ यहाँ पर एक बहुत ही बेहतरीन लिपि मिली है जिसको आज तक भी पढ़ा नहीं गया है, जिसको हम चित्रात्मक लिपि कहते हैं। ओके, और साथ साथ हम बात करें तो इसके अंतर्गत और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे लोथल जो क्षेत्र है वो बंदरगाह के लिए फेमस है, गोदीवाड़ा के रूप में जाना जाता है एक तरीके से। वो नदी के किनारे थी और नदी के किनारे होने के कारण आपको पता है वो क्षेत्र उपजाऊ होगा, पानी की पर्याप्त सुविधाएं उपलब्ध होंगी तो अनाज अधिक उत्पादन होगा, अनाज अधिक उत्पादन होने के कारण उसको अन्नागार में रखा जाता था। अगर साथ साथ बात करें तो इधर आपको स्नानागार मिलता है जिसका प्रयोग नहाने के लिए किया जाता था। जैसे कि आज के टाइम पे आप स्विमिंग पूल देखते हो, उसी टाइप का पहले स्नानागार हुआ करता था। उसमें दक्षिण, उत्तर और दक्षिण की तरफ सीढ़ियाँ हुआ करती थी पानी में उतरने के लिए। जैसे आज के आप देखते हो स्विमिंग पूल्स वगैरह जो हैं उनमें सीढ़ियाँ होती हैं, उसी तरीके से उसमें थी एक तरीके से। और बहुत सारे कुएं मिलते हैं वहाँ पर, पानी की उपलब्धता थी पूर्ण रूप से। वहाँ पशुपति को बहुत महत्व दिया जाता था और यहाँ पर एक तरीके से राजा का भी प्रशासन माना जाता है, शासन माना जाता है। यहाँ पर कुछ इतिहासकार कहते हैं कि राजा का शासन है, कुछ इतिहासकार कहते हैं कि नहीं है एक तरीके से। और भी साथ साथ बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि अगर शवाधान की बात करें तो शवाधान क्या होता है, मृत व्यक्तियों को दफनाने का जगह होती थी, कब्रिस्तान जिसे आप बोलते हो, वो शवाधान के रूप में जाना जाता था। और उस शवाधान के अंतर्गत कहीं कहीं तो ऐसे बताया गया कि मनुष्य के साथ कुत्तों को भी दफनाया जाता था। कुछ ऐसे प्रमाण हमें वहां पर मिले हैं, उनके कंकाल वगैरह मिले हैं। और सबसे बहुत ही बेहतरीन बात आपको बता दूं, मोहनजोदड़ो जो आपका प्रांत है, जो क्षेत्र है, उसका नाम क्या है, मृतकों का टीला भी नाम उसको दिया गया है, क्योंकि वहां पर बहुत सारे कंकाल वगैरह मिले हैं, जिसके कारण ये कहा जाता है कि वहां मृतकों का टीला था। और भी वहां पर काफ़ी सारे लोगों को एक साथ जलाया जाता था, जो राख इकट्ठी हो जाती थी, ढेर बन जाता था, ठीक है, राख का, उसी के कारण भी उसे मृतकों का टीला कहा जाता है एक तरीके से। ओके, thank you. इतना ही।